दोस्तो माया की मौत के बाद छोटी अनु को लगता है एक गहरा सद्मा जिसके कारण छोटी अनु बेहोस हो जाती है वही जब अनुज अनुपमा को यह खबर बताता है तो वो भागी भागी कपाड़िया हाउस में भागी चलियाती है लेकिन अनुपमा की इस पूरी कहानी को जानने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए दोस्तो अनुपमा में एक नया ड्रामे देखने को मिलेगा माया की मौत अनुपमा को बचाते हुई है ये पूरी की पूरी खबर छोटी अनुपमा सुन लेती है और उसे एक गहरा संदमा लग जाता है और वो बेवोश हो जाती है जिसके बाद अनुपमा को फोन करके कपाडिया हाउस में बुलाता है जा फिर भागी भागी अनुपमा कपाडिया हाउस में पहुंस टी है लेकिन दोस्तो आप छोटी अनुपमा से बात नहीं करती है और उसे घूर घूरते हुए देखती है अब इससे ये लग रहा है कि छोटी अनू अनुपमा को अपनी मा की मौत के जिम्मेदार मान रही है जिसके चलते वो अनुपमा से बात नहीं कर रही है अगे की और तमाम जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिये और देखते रही है इस्टार प्लस का धमागेदार शोग अनुपमा